हेलो एवरीवन, मैं हूं Gourav Kabra. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज फिर से एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो मैं लेकर के आया हूं आप सबके लिए। CFA Level 1 के रिसेंटली एग्जाम्स हुए August में, रिजल्ट आज आ चुका है एंड रिजल्ट आने के बाद की हमेशा की तरह एक कस्टमरी एग्जाम रिजल्ट एनालिसिस का वीडियो आपके लिए लेकर के आया हूँ। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट इंसाइट्स हैं जो लोग एग्जाम दे रहे हैं या फिर देने वाले हैं या जिन्होंने दिया है, पास किए, फेल किए, जो भी किए, उनके लिए ये वीडियो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा वर्थवाइल रहेगा। आज ज़्यादा समय मेरे पास है भी नहीं, मैं ज़्यादा समय आपका लूंगा भी नहीं and I will broadly talk about the major points जो कि August एग्जामिनेशन के रिजल्ट्स के बाद मुझे देखने को मिले। ये इस टाइप के videos हर तीन महीने में इसलिए मैं डालता हूं क्योंकि मुझे पता है हर बार नए सेट ऑफ स्टूडेंट्स हैं जिनको एग्जाम देने हैं और उनके लिए इस तरह की इंफॉर्मेशन बहुत काम की है। और अगर आप भी अपना एग्जामिनेशन खास करके 2024 में अब देने वाले हैं तो इन सारे रिजल्ट्स का जो भी हो रहा है, जो कुछ भी एनालिसिस है वो जरूर से सुनिए, आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा जरूरी है। चलिए शुरुआत करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले। सबसे पहले आप देख सकते हैं ऑब्वियसली this is August 2023 examination जिसका रिजल्ट एनालिसिस मैं करने जा रहा हूं। मेरी फर्स्ट मेजर जो ऑब्जर्वेशन रही वो है with respect to number of students appeared. अगर हम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अपीयर्ड की बात करें तो यहाँ पे 23,289 स्टूडेंट्स ने अपीयर किया, जिसमें से 8,713 ने क्लियर किया। ओवरऑल पासिंग परसेंटेज हम बोल सकते हैं that it is 37%। Now 37% I would say is within the range of 37 to 39%. ये एक रेंज है और इसी के इर्द गिर्द रहा है। ठीक है, हाँ लोअर आप लेवल बोल सकते हो कि 37% ऑन द लोअर साइड है, बट स्टिल अगर हम August के रिजल्ट से कंपेयर करें लास्ट ईयर तो वो भी 37% ही था। सो August जनरली आप बोल सकते हो 37% के आसपास का रहेगा फिगर्स अगर, तो ये इन लाइन ही है, मैं इसे कोई आउटलायर नहीं मानता। आउटलायर तो थे 2021 में हुए रिजल्ट्स जो कि 26-27% के आसपास के थे, वो बहुत खराब थे, बट ये अच्छे रिजल्ट्स हैं 37% I would say एकदम कंसिस्टेंस है, कंसिस्टेंट है। एंड इसके लिए मैं बहुत अप्रिशिएट करूंगा इंस्टीट्यूट को दैट अब वो एक कंसिस्टेंसी की तरफ जा चुके हैं एंड स्टूडेंट्स को पता है कितने परसेंट स्टूडेंट्स यहाँ पे पास होंगे। सो 37% का मतलब क्या है, जस्ट इन केस आप इवैल्यूएट नहीं कर पाए, 100 स्टूडेंट्स ने अगर एग्जाम दिया होगा उसमें से 37 ने क्लियर किया होगा, 63 ने एग्जाम को फेल किया होगा। मेरे हिसाब से ये अच्छा नंबर है, खराब नहीं है। ओके, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के ऊपर में मेरी कमेंट्री लास्ट टाइम मैंने फर्स्ट टाइम दी थी और इस बार फिर से दे रहा हूं एंड मुझे इस बार लग रहा है यार बात करनी चाहिए इसके ऊपर में। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के ऊपर अगर आप एक बार एनालिसिस करेंगे ना, जो लोग बहुत, चलो बहुत पुराने आ, तो जानकार नहीं है, नए नए आप लोग एनरोल्ड स्टूडेंट हो, लेकिन जो काफी टाइम से CFA इंस्टीट्यूट से साथ में जुड़े हुए हैं उनके लिए मैं बता दूं कि यार ईयर 2016-17 में ना बहुत ज्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स एग्जाम देते थे। उसमें आप देख सकते हैं कंसिस्टेंटली लाख के ऊपर, डेढ़ लाख के आसपास में प्री कोविड एग्जाम्स दिए जाते थे।
ये वो टाइम था जब इंस्टीट्यूट साल में सिर्फ दो बार एग्जाम लेता था, जून एंड दिसंबर, एंड यहाँ पे साल में चार बार होते भी नहीं थे एग्जाम, फिर भी देखो कितने ज्यादा स्टूडेंट्स एग्जाम देते थे। Now obviously these are global numbers, मैं इंडियन नंबर्स की बात नहीं कर रहा हूं, पर ये ग्लोबल नंबर्स बहुत ज्यादा स्ट्रांग थे एंड मुझे ऐसा लगता है कि उससे काफी नीचे आ गए हैं हम। अगर आप यहाँ नोटिस करेंगे 2020 को तो साइड ही करो, वो कोविड ईयर था, एक ही एग्जाम हुआ था, बहुत कम बच्चों ने एग्जाम दिया था। ईयर 2021 में कह सकता हूं कि थोड़ा सा रिवाइवल होने का चेष्टा हुआ, लेकिन ईयर 2022 एंड 23 तो फ्लैट ही हो गया है। ईयर 2022 में जितनी मेरी जानकारी है पांच एग्जाम्स हुए थे, पांचों एग्जाम्स मिला के इतने स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया। सो ये कम है, या तो 21 में पांच हुए थे या 22 में पांच हुए थे, एक बार चेक कर लीजिएगा, बट स्टिल कम है, नंबर बहुत कम है। एक लाख पचास हजार से 82,000, लगभग 50% के आसपास आप आ गए, आप बहुत नीचे आ गए हो। एंड अभी भी 63,600 जरूर है जो कि तीन टर्म्स इंक्लूड करके है। मुझे पता है एक और टर्म है यहाँ पे जो यहाँ पे ऐड होगा और वो टर्म ऐड होने के बाद में ये लास्ट ईयर के नंबर को तो क्रॉस करेगा, मुझे ऐसा उम्मीद है। सो लास्ट ईयर 82,000 था, इस बार मुझे लगता है 82,000 तो कंफर्टेबली क्रॉस होगा। It should be close to 90,000 के आसपास का नंबर। नाउ अब यहाँ पे दो तीन चीजें हैं जो मेरे को थोड़ी सी कंसर्निंग लगती है। नंबर वन, इसमें मैं जानता हूं कि ये जो नंबर्स हैं ये कम कम क्यों हो रहे हैं, क्योंकि इंस्टीट्यूट पहले डेफरल का कोई ऑप्शन नहीं था, अब इंस्टीट्यूट के पास डेफरल का ऑप्शन है। सो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो डेफर करते हैं एग्जामिनेशन मुझसे छुपा नहीं है, बहुत ज्यादा है। सो ऐसे में यस, डेफरल के वजह से यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अपीयर्ड हो सकता है कम नजर आ रहे हो, आई टोटली गेट it, समझ में आता है मुझे। लेकिन इसके बावजूद भी मुझे ऐसा लगता है there is one big thing जिसके ऊपर मुझे बात करनी चाहिए, and that is the fees. मेरे को लगता है बिगेस्ट रीजन क्यों ये कोर्स नहीं कर पा रहे हैं ज्यादातर लोग, वो है इसकी कोर्स फी। एंड अगर आप इसको ढंग से कैलकुलेट करें तो ये एक बहुत बड़ी वैल्यू ऑलरेडी आज के दिन रखता है। इसमें सिर्फ सीएफए इंस्टीट्यूट को ब्लेम करना जरूरी नहीं है, इसमें हमारी भारतीय सरकार यानी इंडियन गवर्नमेंट को भी ब्लेम करना चाहिए। पहले इस फीस पे कोई भी टैक्सेस नहीं थे, अब आजकल जीएसटी है 18%, फिर ऊपर से इंडियन करेंसी डेप्रिशिएट हो रहा है एंड डेप्रिशिएट होते होते एक अच्छे खासे लेवल पे पहुंचने की वजह से ये बहुत एक्सपेंसिव हो गया है कोर्स। एब्सोल्यूट वैल्यू इतनी ज्यादा होने की वजह से मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं एक अपील करना चाहूंगा सीएफए इंस्टीट्यूट को कि प्लीज अपनी फीस को थोड़ा सा रिड्यूस करें। पहले मेंबर्स के लिए फीस रिडक्शन थी CFA इंस्टीट्यूट की तरफ से इंडियन मेंबर्स के लिए, वैसे ही कुछ इंडियन स्टूडेंट्स के लिए भी अगर हो सके, कोई भी इंस्टीट्यूट का अगर uh, यहाँ पे कोई भी मेंबर देख रहा हो या कोई भी देख रहा हो इस वीडियो को, प्लीज एक बार कंसिडर कीजिए कि फीस थोड़ी सी रिड्यूस हो सके तो करिए। और खास करके ऐसे समय पे जहाँ पे 2024 के एग्जाम्स के लिए इंस्टीट्यूट ने रिजल्ट काफी ज्यादा, रिजल्ट छोड़ो, फीस बहुत ज्यादा बढ़ा दी है, फीस बहुत बढ़ गई। इसके अलावा अब सेपरेट पैकेजेस आ गए हैं, प्रैक्टिस पैक ये वो करके बहुत ज्यादा चार्जेस हो गए हैं। तो ऐसे में इतने सारे चार्जेस के साथ मुझे लगता है काफी सारे स्टूडेंट्स के लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं होगा कोर्स करना। तो ये इंस्टीट्यूट को कंसिडर जरूर करना चाहिए। इंडिया से कभी भी कम एडमिशंस नहीं रहे, हमेशा ज्यादा रहे हैं।
मेरे पास इंडियन स्पेसिफिक नंबर्स नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है ये नंबर इतने कम क्यों गए, क्योंकि मुझे लग रहा है फीस कुछ ज्यादा ही हाई हो चुकी है एंड इतनी ज्यादा हाई फीस पे सस्टेनेबल नहीं है, नंबर्स यहाँ से गिर सकते हैं आगे जा करके। So yes, my humble appeal to the CFA Institute, please reduce the fees at least for India. And obviously अब कई लोग यहाँ देख रहे होंगे जो आसपास के कंट्रीज के हैं, कोई पाकिस्तान का है, कोई बांग्लादेश का है, कोई नेपाल का है, बोलेगा सर हमारे लिए क्यों प्रे नहीं कर रहे हो? तो लो भाई मैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट कह देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे बॉस आपको आसपास की जितनी भी एशियन कंट्रीज है सबके लिए अगर फीस रिडक्शन हो जाए तो बहुत बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरा थर्ड जो यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन रहा वो ये है कि इस बार मेरे को लगता है MPS 68 के क्लोज था, ना कि 69 के क्लोज। अब आप कहेंगे 1% के लिए क्या ही लड़ाई है, मैं भी सच बताऊं तो नहीं लड़ना चाहता इस पे, पर मुझे फ्रैंकली ऐसा लगता है कि 69% से 68% की तरफ स्लोली स्लोली माइग्रेशन हुआ है MPS का। ये MPS का मतलब ये हुआ कि आपको यहाँ पे कितने परसेंट क्वेश्चंस राइट करने पड़ेंगे एग्जाम में। तो एग्जाम में 180 क्वेश्चंस आते हैं, बट अगर 100 आते तो 100 में से आपको 68 कम से कम क्रॉस करने पड़ते, तब जाकर के आप एग्जाम में पास होते। ये एक मेरा एनालिसिस है। ये 69 से 68 मुझे ऐसा फील हो रहा है धीरे धीरे माइग्रेट कर रहा है। तो पहले 69 के क्लोज होता था, अब 68 के क्लोजर है। अगेन ये सारा अप्रोक्सीमेशन है, मेरे पास में कुछ ऐसे टूल्स हैं, कुछ टेक्निक्स है जिसके थ्रू मैं ये एनालिसिस कर पाता हूँ, बट ये एनालिसिस को आप एक पिंच ऑफ सॉल्ट के साथ लेना, इसको एकदम फुल प्रूफ मत समझना, ये अप्रोक्सीमेट है। Now here is one thing that I would like to again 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 confirm to you. मुझे ये वाला क्वेश्चन तो इतना ज्यादा आता है, स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर हम कैसे इंश्योर करें कि हम एग्जाम पास करेंगे। तो भाई एग्जाम पास करोगे इसको इंश्योर करने के लिए आप ये देखो कि आपके कैंडिडेट रिसोर्सेज की प्रैक्टिस में क्या आपका 75% के आसपास आ रहा है क्या। अगर आपका 75% के आसपास आ रहा है, you are good to go, exam में जाओ, डर, डरने का जरूरत नहीं है। पर अगर आपका 75% के नीचे आ रहा है, आप ग्रे एरिया में हो, आप 70 के नीचे हो, तब तो आप बहुत डेंजर जोन में हो। इन चीजों को प्लीज लाइटली मत लीजिएगा। कई स्टूडेंट्स हैं जो मुझे भेजते हैं, सर हमारे यहाँ ना 65% ही आ रहा है कैंडिडेट रिसोर्स में। मुझे अनफॉर्चुनेटली उनको कहना पड़ता है कि देखो आप एक रिस्क जोन में हो, इफ पॉसिबल डेफर करो, और डेफरल पॉसिबल नहीं है तो मेहनत करो। वो स्टूडेंट्स कई बार जिद में ये भी बोलते हैं मुझे, नहीं नहीं एग्जाम तो हमें देना ही, हम डेफर नहीं करेंगे। एंड मैंने ज्यादातर केसेस में ना ऐसे टर्न अराउंड स्टोरीज नहीं देखी है। स्टूडेंट स्कोरिंग 65% या उसके भी नीचे in candidate resources have not actually cleared the examination in most instances. तो आप भी खुद को एक आउटलायर मत समझिएगा। If you are scoring poorly in the candidate resource, maybe you need more time to prepare for the exam. अच्छा, ये प्रीवियस ईयर का 69% के आसपास था जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। ओके, इसके अलावा फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट जो मेरे हिसाब से लास्ट पॉइंट है, लास्ट ऑब्जर्वेशन है, 90 परसेंटाइल का इस बार नंबर ड्रामेटिकली 80 से 81% के बीच में है।
एंड मुझे ऐसा लगता है 80 के आसपास है। अगेन ये अप्रोक्सीमेट नंबर्स है, आप मेरी कॉलर मत पकड़ना ये बात के लिए कि सर एकदम प्रूव करके दिखाओ, मैं प्रूव नहीं कर पाऊंगा। स्टैटिस्टिकली कुछ एनालिसिस की है मैंने, बट 80 81 के कहीं बीच में है। नाउ मेरे लिए सरप्राइजिंग ये इसलिए है क्योंकि प्रीवियस अटेम्प्ट्स में ना ये होता था 83% के आसपास में, 82 83 के बीच में होता था ये नंबर, जो कि अब की बार 80 81 के बीच में आ गया है। मुझे ऐसा लगता है कि इस बार शायद 90 परसेंटाइल का नंबर नीचे आया है। अगेन ये सारी एनालिसिस करने में मेरा सैंपल साइज छोटा है, मैं अभी जितनी जल्दी ये वीडियो बनाया हूँ, हैंडफुल स्टूडेंट्स ने मुझे रिजल्ट भेजे हैं, एक दो स्टूडेंट्स ने 90 परसेंटाइल भेज दिया, मैंने उसके बेसिस पे ये कंक्लूड किया है। बट ये एनालिसिस हर बार करता हूं मैं, तो ऑब्वियसली इसमें कुछ तो एक्सपर्टीज है, कुछ तो बोल सकते हैं कि फेथ आप रख सकते हो। सो 83 का 80 81% तक आ जाना, 90 परसेंटाइल को नीचे धकेलना, ये क्या शो करता है वो आपको एनालिसिस करना है, पर मेरे हिसाब से हाँ बहुत ज्यादा अच्छा इस बार नंबर नहीं आया है। फिफ्थ पॉइंट, ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल पॉइंट है क्योंकि मेरा सैंपल साइज बहुत ज्यादा छोटा है, तो मैं ये एक्चुअल में दावे के साथ नहीं कह सकता, पर मुझे ऐसा फील क्यों हो रहा है कि डेरिवेटिव्स थोड़ा टेक्निकल रहा है इस बार। August के एग्जामिनेशन में ज्यादातर जो मैंने ऊपर ऊपर से रिजल्ट्स देखे, डेरिवेटिव्स में एक गजब का डिप दिख रहा है मुझे ज्यादातर स्टूडेंट्स के केस में। मैंने एक स्टूडेंट के केस में तो देखा जिसका ऑल टाइम में 100% आया है, 100% आया है, 90 परसेंटाइलर स्टूडेंट है, ऑल टाइम में लेकर के आया 100%, बट डेरिवेटिव्स में, अ, लेस देन 70% कुछ था, तो वो मुझे थोड़ा कंसर्निंग लगा। एंड काफी स्टूडेंट्स का और भी देखा, वहां पे भी डेरिवेटिव्स कंसर्निंग लगा। तो I am not really sure, but फिर भी मैं ये कहना चाहूंगा कि शायद डेरिवेटिव्स थोड़ा सा टेक्निकल आया। जो भी स्टूडेंट्स एग्जाम दिए और एग्जाम देने के बाद में अपना कोई भी, अ, ऑब्जर्वेशन रखना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन में जरूर से डाल सकते हैं। There are plenty of students will go through this video, तो उनके लिए शायद आपका कोई भी केस स्टडी, आपका कोई भी ऑब्जर्वेशन उनके काम आ सकता है। क्लियर? इसके अलावा आपको अगर हमारा काम पसंद आता है तो प्लीज सब्सक्राइब करें चैनल को। एंड चैनल पे बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी हैं। आने वाले समय में मैं हाल फिलहाल में थोड़ा कम एक्टिव रहा, लेकिन आने वाले समय में और ज्यादा एक्टिविटी बढ़ेगी। एंड खास करके 2024 के एग्जामिनेशंस के लिए हम बहुत तगड़ी तैयारी कर रहे हैं, video course पूरी तरह से अपडेट कर रहे हैं। एंड ये सारी चीजें आप सबको अगर चाहिए, आप सबको अगर, अ, सिर्फ एक सब्सक्राइब करने से आपको मिल रही है तो उससे बढ़िया कुछ नहीं होगा। बहुत सारी एक्टिविटी होगी with respect to 2024 examination. Stay tuned to the channel. बात बाकी अभी के लिए तो इतना ही रखेंगे। I will see you in the next one. Take care, enjoy yourselves please, and please पढ़ाई करते रहिए जो लोग के भी एग्जाम्स आगे आने वाले हैं। एंड यस, मैं एकदम से बोलना ही भूल गया, जिनके भी स्कोर्स अच्छे आए हैं बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस आप सभी को, और जिनके इस बार August के रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए हैं कोई बात नहीं, मेहनत करेंगे, वापस दोबारा देंगे। I would just say rush मत करना एग्जामिनेशन के लिए, आप समय लो और समय लेकर के ही एग्जाम देना। हाँ, वैसे August में जो लोग एग्जामिनेशन क्लियर नहीं कर पाए उनको 2024 में ही देना है एग्जाम, तो I would say मई में देना, फेब में मत देना। ठीक है, चलो अभी के लिए इतना ही। I will see you in the next one, bye.